आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आई हूं जिसमें मैं आपको बताऊंगी किस तरह से बनाए जा सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तिसे लाइक और शियर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले लिए हमने लिए मैदा दो कप मैदा है लगवक 3700 ग्राम दस से बारा उगले हुए आलू लिये हैं मसालों में हमने लिये आदा चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच अमचूर पौडर, आदा चम्मच अजवाइन, 12-13 खाली मिर्च, एक चम्मच नमक और डो में डालने के लिए हमने लिया है देशी की, आप चाहो तो रिफाइन भी डाल सकते हो एक चम्मच कसा हुआ अद्रक लिया है, आदा कटोरी ये फ्रोजन मतर है, दो हरी मिर्च जो बारी काट ली है, एक चम्मच गरम मसाला पौडर, एक चम्मच चाटना साला पौडर, सबसे पहले हम समोसे के लिए दो तैयार करेंगे, उसके लिए हमें इस मैदे में गी डालना ह गी डालने से हमारे समों से और भी अच्छे बनेंगे, और खस्ता बनेंगे, अगर आप चाहें तो इसमें रिफाइन भी डाल सकते हैं, अजवाइन डाल देंगे, आदा चम्मच नमक भी डाल देंगे, अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, गी और नमक को देखिए हमने अच्छे से मिला दिया है, इस तरह का होना चाहिए ये, देखिए इस तरह से बन जाए, अब हम इसमें पान डाल कर, सॉफ्ट डू तयार कर लेंगे, पानी आप थोड़ा-थोड़ा ही डाले, देखिए इस तरह का टू हमें तयार कर लेना है, और इसे हम 15 मिट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं, जब तक हम अपनी समॉसे की फिलिंग तयार करेंगे, आलू की स्टफिम गनाने के लिए हम पहले आलू को हाथ से फोड लेंगे, ना हमें ज़्यादा महीन करना है, ना ही ज़्यादा मोटा करना है, दिखिए आलू हमने अच्छे से फोड लिए हैं, अब हम इसमें नमक डालेंगे, लाल मिर्स टॉडर, अंचूर बॉडर, गरम मसाला पौडर, चाड मसाला पौडर, सब को अच्छे से मिक्स कर लिए है, अब हम पैन गर्म करते हैं गैस पे उसमें एस थोड़ा सोल डालेंगे , जिसमें हम अलू को प्राई करेंगे, कर स्टफिंग के लिए हम तेल कर लेते हैं , वैस बीक्स कर लेंगे, नो जाल से तेल में थाबट काली मिच्ट डाल देंगे तसा हुआ अधरक भी टाल देंगे इसे हलका सा भून लेते हैं हरी मिच्ट भी टाल देंगे हरी मिच्ट आप अपने टेस्ट आपोडिंग दाल सकते हैं प्रोजन मटर भी डाल देंगे थोड़े से काजू भी टाल देते हैं यह अप्शनल है अगर आप क्या है तो डाल है ना चाहें चना रहा है अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें अलू का मिक्टर से बनाया है उसे डार लेंगे और इसको भून लेंगे अलू को हमें एक मनट तक अच्छे से भून लेंगे फिर इसे प्लेट पने काम देंगे आलू को मिक्टर हमारा अच्छे से भून चुका है अब हम इसे प्लेट में ठंडा होने के लिए तोड़ देंगे और इसमें हम धनिया भी डाल देंगे और इसे अच्छे से विक्स कर लेंगे यह समोसे की स्टफिंग हमारी रेडी है समासे की स्टफिंग हमारी तयार है और हम समासे के लिए कबर तयार करेंगे पूरी बेल लेते हैं पूरी को हमें पतला भिख लाएं इसको हम दो पार्ट में काट लेंगे और एक पार्ट में इस तरह से देखिए यहां से दूर से कट लगाएंगे फिर इसको थोड़ा चोड़के यहां से यहां से देखिए यहां ने कट लगा लिए हैं अधे पार्ट को ठाके इसके उपर रहेंगे इसको भी बेल लेंगे जिससे आपस में चिपक जाएंगे अगर आपके समोसो चिपके नहीं तो आप थोड़ा सा पानी लगा सकते हैं दिखिए इस लेयर्ड हमारी चिपक चुकी है और इसमें हम थोड़ा सा पानी लगा के समोसो का आकाव दे देंगे इसको अच्छे से प्रेस करते हुँ दबा लेंगे और इसमें हम इस टफिन डाल देंगे इसमें भी पानी लगा के इसको बंद कर देंगे देखिए लेयर्ड वाले समोसे हमारे तयार हैं इसी तरह से हम बाकी के समोसे तयार कर लेंगे और फ्राइ कर लेंगे इन्हें हम फ्राय करने के लिए डाल देते हैं कड़ाई में और इसे गोल्डन ब्राम होने तक मीडियूम ख्लेम पर फ्राय करेंगे समोसे हमारे चाहँ होने लगें पर बालट पर गोलडन ब्राउन उनने तक प्रॉई करेंगे देखिए लेयर का समोसे अच्छे से शिख स्के हैं एम प्लेट में निकाल ले थे और बागी के समोसे भी इसी तरह से से शेक लेएंगे देखिए एक एक लियर इसकी साथ मज़रा लिए समासे हमारे बनके तयार हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शियर जरूर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल भी न भूले